हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का Technical मंच के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो आज हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से असिस्टेंट लाइनमैन का एएलएम का डिटेल जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। लेकिन ये जो रिजल्ट है थोड़ा सा अलग ही तरीके से इन्होंने क्या डिक्लेयर किया है, उसके बारे में आप सभी को मैं अपडेट करवाऊंगा, ध्यान से सुनना। ये लिस्ट यहाँ पर क्या दे रखा है, ध्यान से देखना। Detail of candidates for the post of assistant lineman U H B V N L Haryana advertisement number ग्यारह स्लैश दो हज़ार उन्नीस कैटेगरी नंबर इक्कीस, ठीक है। यहाँ पर ये लाइन पढ़नी जरूरी है, not short listed for scrutiny of documents. जिन बच्चों का डॉक्यूमेंट में नाम नहीं आया उनकी यहाँ तक लिस्ट है ये, ठीक है ना। ये आप चेक कर सकते हो, यहाँ तक उनकी लिस्ट है ये, ओके। ये बात समझ में आ गई। यहाँ तक लिस्ट है उन बच्चों की जिनका डॉक्यूमेंट में नाम नहीं आया, ठीक है। और ये पेज नंबर आप इतना देख सकते हो। इस कुछ वर्ड भी लिखा हुआ है, वर्ड लिखा हुआ है रिजेक्टेड इम्प्लाइज फॉर ओएमआर समझ या स्ट्रेच, ठीक है ना। स्ट्रेच कर रखे उन्होंने ओएमआर को, या फिर इन्होंने क्या है जो इनकी जो ओएमआर शीट है वो रिजेक्ट हो चुकी है, ठीक है ना। अगर कहीं पर आपको रिजेक्ट नाम दिखाई दे उसका मतलब है आपने ओएमआर को क्या कर रखा है, स्क्रैच कर रखा है, ठीक है। तो चलिए ये बात होगी क्लियर। अब यहाँ पर नीचे देखिए, यहाँ से शुरू होता है असली पॉइंट कि detail of candidate short listed for scrutiny, जिन बच्चों का डीवी के अंदर नाम आया है तो वो आप अब यहाँ पर चेक कर सकते हो कितने नंबर वाले बच्चों का डीवी आया हुआ है for the post of assistant lineman, और आपके टोटल नंबर कितने बन रहे हैं वो यहाँ पर सब कुछ दिखा रखा है। जिन बच्चों को डाउट था सर मेरे इतने नंबर थे मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, मेरे इतने नंबर थे मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, और जो बच्चे बोल भी रहे थे ना भी पाँच नंबर और पाँच पॉइंट पाँच यानी दस नंबर से एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, वो यहाँ पर आप देख लो हाईएस्ट नंबर दस ही मिले हैं इनको, ठीक है। जिनको नहीं पता होता वो ध्यान से देख लीजिए चीज़ों को कि हाईएस्ट नंबर इनको क्या है दस ही मिले हुए हैं, ओके। तो ये आप रिजल्ट चेक कर सकते हो, ठीक है। ये रिजल्ट आप चेक कीजिए, यहाँ पर सब कुछ दे रखा है, एलिजिबिलिटी बी सी ए, ठीक है। यहाँ पर पूरा यहाँ पर क्या है आप देख सकते हो, ये जो लिस्ट है पूरी मैं टेलीग्राम चैनल अपना जो है टेलीग्राम चैनल आप सभी को पता है HSSC ALM nine, इस पर टेलीग्राम चैनल पर हम डाल देंगे। अब सभी बच्चों का डाउट मेरे हिसाब से क्लियर हो जाएगा कि किसके कितने नंबर बने हैं, ओके। और जो बच्चा फ्यूचर की तैयारी करना चाहता है, फ्यूचर में हरियाणा के अंदर जो भी पोस्ट आएगी उसकी तैयारी करना चाहता है, तो वो साथी के टी पी क्लासेस ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें, ठीक है। के टी पी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें, बच्चे अभी से तैयारी में जुट चुके हैं, ठीक है। आप कहीं लेट ना हो जाओ, इसीलिए मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ। इस पर क्या है, तेईस तारीख से जो कोर्स शुरू हुआ था उसको आप ज्वाइन कीजिए, लेटेस्ट बैच है बिल्कुल, ठीक है। तो यही डिटेल थी आप सभी को मैंने दिखा दिया पूरा, ये जो नोटिस इसके अंदर दे रखी है बातें। यहाँ पर क्या है दो हज़ार छब्बीस पेज है टोटल ये, ठीक है, 2026 पेज है। और कुछ एक बच्चों का जो रिजल्ट पेंडिंग है वो आप देखिए, कोर्ट केस की वजह से इनका क्या है यहाँ पर डिटेल रिजल्ट नहीं डाला गया। ठीक है, ये बात भी आप ध्यान से पढ़ो। No candidate has been given more than total hundred marks, sorry ten marks, दस नंबर से ऊपर नंबर नहीं मिले किसी को। ठीक है, सोशल इकोनॉमिक के है, एक्सपीरियंस के है, ये सब कुछ। ठीक है, और रिजेक्टेड वर्ड आप देख सकते हो, जिसने ओएमआर सीट को स्क्रैच कर रखा है, ख़राब कर रखी है, उनके लिए क्या है रिजेक्टेड वर्ड इन्होंने लिख दिया। ठीक है, ये नोट एलिजिबल थे। यहाँ पर और भी कुछ देखते हैं, कोर्ट केस का कुछ दिखाई दे तो हम देख लेते हैं एक बार, क्योंकि एक कैंडिडेट का इसके अंदर हमें दिखा है भी कोर्ट केस का इनके अंदर कुछ ना कुछ पेंडिंग है। ठीक है, चलिए यही सब कुछ डिटेल थी जो कि मैंने आपको बता दी। उम्मीद करता हूँ अब आपको सब कुछ क्लियर हो गया, कितने नंबर आपके बन रहे हैं। अब आप आराम से कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना भी आपके कितने नंबर बन रहे हैं। जिन बच्चों को पता चल गया अभी मेरे इतने नंबर है और सिलेक्शन नहीं हुआ किसी कारणवश, ठीक है, तो वो अपनी तैयारी में आप क्या लग जाइए, लगातार तैयारी कीजिए। मिलते हैं next, thank you very much.